Hello friends, welcome to exam master channel. और आज का टॉपिक आप सब देख सकते हैं, व्यक्तिक भिन्नता पर बात करेंगे हम आज के इस वीडियो में। मैंने आपको इसके पहले भी कैनन और क्रिसमस के बारे में बता चुका हूं और वीडियो के अंत में वो लिंक मिल जाएगा, आप लोग देख लीजिएगा। बाल मनोविज्ञान का टेस्ट का लिंक भी मिलेगा। और इस वीडियो में हम बात करेंगे व्यक्तिक भिन्नता की, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है बाल मनोविज्ञान की दृष्टि से। तो ध्यान से समझिएगा और देखिएगा कि बहुत आसानी से आपको समझ में आ जाएगा। और समझ में आ जाए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपको इसके नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो व्यक्तिक भिन्नता होती क्या है, सबसे पहले जान लीजिए। किसी व्यक्तिगत भिन्नता, क्योंकि सारे लोग जो होते हैं एक दूसरे से भिन्न होते हैं कई चीज़ों में, जैसे शारीरिक, मानसिक, ठीक है, और तीसरा है संवेगात्मक। इस रूप से प्रत्येक व्यक्ति एक दूसरे से भिन्न होता है इन तीन रूपों में, ठीक है। इस तरह व्यक्तिक भिन्नता पाई जाती है सब में, ठीक है। शरीर के आकार, रूप, शारीरिक कार्य, गति की क्षमता, बुद्धि, उपलब्धि, ज्ञान, रुचियां, अभिव्यक्तियां, व्यक्तित्व के लक्षण में मापी जाने वाली भिन्नताओं का अस्तित्व सिद्ध हो चुका है। तो इस प्रकार से व्यक्ति जो है एक दूसरे से डिफरेंट होता है। वही चीज़ हम इस वीडियो में पढ़ेंगे, ठीक है। तो सबसे व्यक्तिगत भिन्नता का तात्पर्य जो है, मैं यही कहना चाहता हूँ कि किसी न किसी रूप में व्यक्ति का अन्य व्यक्तियों से भिन्न होना, यही व्यक्तिगत भिन्नता होती है। एक व्यक्ति के लिए ये आवश्यक नहीं है कि दूसरे से सभी बातों में वो समान हो, और उसके लिए आवश्यक है कि उसका अंतर एक नहीं अनेकों रूपों में हो सकता है। जैसे पहला है शारीरिक शारीरिक भिन्नता। लिखते जाइए आप लोग कि व्यक्तिगत भिन्नता कितने प्रकार की होती है। तो शारीरिक भिन्नता, इसमें क्या होता है, शारीरिक भिन्नता में इसका तात्पर्य जो है कद, रंग, यौन और शारीरिक भेद, परिपक्वता, लंबा कद, छोटा कद, मोटा पतला इत्यादि प्रकार की शारीरिक भिन्नता इसके अंतर्गत आती है कि एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से कद में, रंग में और भेद में, लंबा, छोटा, मोटा, बौना जो भी है, इस तरह से डिफरेंट होता है। तो ये पहला हो गया आपका शारीरिक भिन्नता। सेकंड होता है आपका योग्यता में भिन्नता। योग्यता में भिन्नता कैसे होता है? किसी भी कार्य को करने व सीखने की योग्यता हर व्यक्ति जो है अलग-अलग होती है। यही भिन्नता व्यक्ति के समायोजन में सहायता देती है। तो ये योग्यता, सबकी योग्यता अलग-अलग होती है, ठीक है। तीसरा जो है वो है आपका मानसिक भिन्नता। मानसिक रूप से सारे लोग एक दूसरे से भिन्न होते हैं। एक ही चीज़ के बारे में दो अलग लोगों का अलग मत हो सकता है।
प्रत्येक व्यक्ति की मानसिक स्थिति में भिन्नता पाई जाती है। कोई बालक तीव्र बुद्धि का तभी होगा या सामान्य होगा उसके माहौल, पर्यावरण के हिसाब से। और इसके अतिरिक्त बहुत से बालक ऐसे होते हैं जो मान लीजिए मंद बुद्धि के होते हैं और कुछ होते हैं बहुत तेज होते हैं। तो इस तरह मानसिक भिन्नता में उनको रखा जाता है, वर्गीकरण किया जाता है। चौथा है रुचि में भिन्नता। जी हाँ, रुचियाँ, इंटरेस्ट। व्यक्ति में रुचि ही भिन्नता पाई जाती है, सबकी रुचियाँ अलग-अलग होती हैं। समस्याओं के प्रति सबका दृष्टिकोण भी अलग-अलग होता है। यही विभिन्नता बालकों को एक दूसरे से अलग करती है। इसके बाद पांचवा है व्यक्तित्व में भिन्नता। व्यक्तित्व यानी पर्सनैलिटी में भिन्नता। हर व्यक्ति का व्यक्तित्व अपने ढंग से तो परिपूर्ण होता है, परंतु उसके गुणों में आपस में समानता नहीं होती है। कोई बहुत प्रभावशाली होता है तो कोई बहुत कम प्रभावशाली। तो व्यक्तित्व का प्रभावशाली होना और व्यक्तित्व का कम प्रभावशाली होना, ये दो अलग-अलग व्यक्तिगत भिन्नताएं हैं। फिर छठवां है चारित्रिक। चारित्रिक भिन्नता के अंतर्गत क्या आता है? प्रत्येक व्यक्ति की सोच अलग-अलग होती है। जब व्यक्ति की सोच अलग होगा तो उसका क्रियाकलाप अलग होगा, ठीक है। इसी आधार पर उसकी चारित्रिक क्षमता का आकलन किया जाता है। और सभी व्यक्तियों का चरित्र समान नहीं होता है। कुछ अच्छे चरित्र वाले होते हैं, कुछ खराब चरित्र वाले होते हैं, कुछ सज्जन होते हैं तो कुछ दुर्जन होते हैं। तो इस तरह से जो है चारित्रिक रूप से भिन्नता पाई जाती है। और अगला है भावात्मक भिन्नता, अंतिम है भावात्मक भिन्नता। तो सारे व्यक्ति जो है भावात्मक रूप से एक दूसरे से अलग हैं। भावात्मक दृष्टिकोण से आप देख सकते हैं कि कुछ बालक उग्र स्वभाव के होते हैं, वे दूसरे बालकों से झगड़ा, मारपीट इत्यादि करते हैं, तो बहुत से बालक शांत स्वभाव के पाए जाते हैं। तो उनकी भावनाओं में इतना डिफरेंस होता है। अब चलिए इसके कारणों पर अगर हम बात करें, इसके कारण, ठीक, नोट्स बनाते जाइए। व्यक्तिगत भिन्नता की ये प्रकार हो गया। अब यहाँ पर से मैं आपको कारण बताऊंगा, ठीक है, ओके। कारण में क्या होता है, देखिए इसके बहुत सारे कारण हैं। समाज में अक्सर आप देखते होंगे कि बहुत व्यक्तियों की लंबाई काफ़ी अधिक होती है, तो कुछ बौने होते हैं, कुछ मोटे होते हैं, कुछ पतले होते हैं। किसी का वातावरण ठीक नहीं तो किसी की जो है वंश परंपरा, सांस्कृतिक परंपरा अलग होती है। तो ये सभी चीज़ें जो है इसके लिए जिम्मेदार होती है। तो सबसे पहला जो कारण है वो है वंशानुक्रम। वंशानुक्रम यानी हेरिडिटी, इंग्लिश में इसे कहेंगे हेरिडिटी, ठीक है, डी I T Y, ठीक है, H E R E D I T Y. इसमें क्या है कि मनोवैज्ञानिक ने व्यक्तिगत भिन्नताओं के जो है कारण वंशानुक्रम को माना है कि वंशानुक्रम भी जो है एक चीज़ ऐसी है जो व्यक्तिगत भिन्नता उत्पन्न कर देता है, ठीक है, क्योंकि शारीरिक और मानसिक योग्यताएं अधिकांश बच्चों में अपने वंश से, अपने पूर्वजों से, पिता से या और भी उनके वंशजों से मिलती है, ठीक है। जैसे एक कहावत है कि बिल्ली के बिलौटे ही पैदा होंगे, है ना, cat gives birth to kitten.
तो इसी तरह जो है वंश परंपरा अपने माँ बाप द्वारा जो है जो ग्रहण किया जाता है और जो डिफरेंसेस पाए जाते हैं वो वंशानुक्रम है, ठीक है। जे जे थॉम्सन की एक परिभाषा है कि वंशक्रम में प्रजातीय संबंधों को संतति दर संतति प्रवाहित करने वाला सरल शब्द है। तो इस तरह से ये जो है, दूसरा है यौन विभेद। यौन विभेद ये भी व्यक्तिगत भिन्नता का एक प्रमुख कारण है। इसके अंतर्गत क्या है कि व्यक्तियों में भी स्त्री पुरुष की बनावट में तो अंतर पाया जाता है। स्त्रियों की बनावट अलग होती है, पुरुषों की अलग होती है और उनके रहन सहन, सोच विचार, बुद्धि, आवाज़, कार्य क्षमता में भी काफ़ी भिन्नता पाई जाती है। लड़कियां लड़कों की अपेक्षा परिपक्व परिपक्वता जो है पहले प्राप्त कर लेती हैं और आयु बढ़ने के साथ साथ शारीरिक भिन्नता, योग्यता, क्रियाकलाप व कार्य क्षमता में काफ़ी अंतर आता है। तो यौन विभेद भी इसका प्रमुख कारण है। तीसरा जो कारण है वो है वातावरण। आप किस वातावरण में रह रहे हैं, साफ सुथरा, स्वच्छ या गंदा। तो व्यक्तिगत भिन्नता पर वातावरण का भी बहुत प्रभाव पड़ता है, क्योंकि भौतिक वातावरण व्यक्ति की ऊंचाई, शक्ल, रंग रूप, आकार प्रकार, व्यवहार तथा मान्यताओं को निर्धारित करने में योग देते हैं। सामाजिक वातावरण भी सामाजिक मान्यताएं निर्धारित करते हैं जिन पर व्यक्ति का प्रभाव पड़ता है। तो इस तरह वातावरण भी जो है व्यक्तित्व को प्रभावित करने वाला, व्यक्तिगत भिन्नता को प्रभावित करने वाला कारक है। चौथा है जाति, प्रजाति एवं स्थान। जाति, प्रजाति, स्थान, जहाँ वो रह रहा है, ठीक है। तो इसके अंतर्गत क्या आएगा, देखिए इसके अंतर्गत ये आएगा कि जाति, प्रजाति, स्थान, सोच, परंपरा, इसका जो है व्यक्ति की भिन्नता, व्यक्ति व्यक्तित्व पर, विकास पर प्रभाव पड़ता है। उनमें जो है किसी में बहुत तेज़ी से तो किसी में बहुत धीरे, ठीक है। उत्तर भारत में रहने वाले, दक्षिण भारत में रहने वाले तथा मध्य में रहने वालों पर भिन्नता पाई जाती है। खान पान उनका अलग होता है, आचार विचार, शारीरिक क्षमता, बनावट, वेशभूषा, तो ये सारी चीज़ें प्रभावित हो जाती हैं जात प्रजाति की वजह से, ठीक है। और जो सबसे अंतिम है वो है रुचि, इंटरेस्ट, इसमें भी, ठीक है। आपका इंटरेस्ट आपको क्रिएट करता है। बालक तथा बालिकाओं में रुचि में भेद पाया जाता है तथा भिन्न भिन्न बालकों की रुचि भी पर्याप्त डिफरेंट रहती है। पढ़ने, खेलने, रहन सहन, वेशभूषा इत्यादि में सबकी रुचियों में जो है भेद पाए जाते हैं। तो ये था जो है आपका इसका कारण, ठीक है। तो इस वीडियो में आपने व्यक्तिगत भिन्नता पढ़ा और व्यक्तिगत भिन्नता को प्रभावित करने वाले कारणों को, तो ये आप पांच पॉइंट्स लिख लीजिए और ये लिख लीजिए, ठीक है। ये सात पॉइंट्स ये और पाँच पॉइंट्स ये आपके लिए इम्पॉर्टेंट है। तो इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। आगे फिर बाल मनोविज्ञान के वीडियो में हम बात करेंगे वंशानुक्रम की, वातावरण की, कक्षा का वातावरण और सामाजिक वातावरण विद्यालय के बारे में। और कुछ मैं टेस्ट पेपर दूंगा आप सभी को जो आप लोगों को सॉल्व करने हैं, तो टेस्ट पेपर बहुत जल्दी आपको मिलने शुरू हो जाएंगे। तो वीडियो को लाइक करिएगा अगर आपने वाकई कुछ सीखा हो इससे तो, और आपको पसंद आया हो तो, क्योंकि कई चीज़ें मैंने क्लियर करने की कोशिश की। शारीरिक भिन्नता प्रत्येक व्यक्ति सबसे अलग होता है, यही होती है व्यक्तिक भिन्नता, बहुत ही आसान है। और इसका जो है ये कारण है इतने पाँच, और ये जो है व्यक्तिक भिन्नता के प्रकार हैं। तो इसके प्रकार और कारण आप लोग इस वीडियो में लिख लीजिए। Thank you so much. Channel को सब्सक्राइब कर लें आगे वीडियो आने के लिए, और वीडियो को लाइक करें। अगर कुछ समझ में नहीं आया तो कमेंट करें।